Hello friends, मैं हूं केपी सिंह, आप देख रहे हैं मेरा चैनल पढ़ोगे तो बढ़ोगे। अगर आप सीखना चाहते हैं रोज़ कुछ नया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आप तक पहुंचे वीडियो सबसे पहले। तो मैं लाया हूं आपके लिए class twelfth exercise nine F, जिसमें हम लोग सीखने वाले हैं टाइप टू अवकल समीकरण, यानी ऐसा अवकल समीकरण जो समघाती हो, वो हमें यहाँ पर पढ़ना है। उससे पहले अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो उसे ज्वाइन कर लें, और अगर आपने मेरा ब्लॉग चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसका लिंक ऊपर आई बटन पे आ रहा है, वहाँ से आप उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। और साथ ही अगर आपने प्लेलिस्ट नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट का लिंक भी ऊपर आई बटन आ रहा है, वहाँ से आप प्लेलिस्ट पर पहुँच सकते हैं। तो चलिए फटाफट से इसका इंट्रो देख लेते हैं। हम लोगों ने exercise nine A B C D E complete कर ली है, जिसमें अवकल समीकरण के भिन्न भिन्न रूप हम लोगों ने पढ़े थे। अब यहाँ पर हम लोग अवकल समीकरण का एक अगला टाइप पढ़ने जा रहे हैं, समघाती अवकल समीकरण। क्या? समघाती अवकल समीकरण। अब हमको यहाँ पर ये पढ़ना है। उससे पहले समघाती अवकल समीकरण से पहले हम आपको ये समझा देते हैं कि समघाती फलन क्या होते हैं। समघाती फलन क्या होते हैं वो देखिए। समघातीय फलन, तो देखिए समघाती फलन एफ एक्स वाई कुछ इस प्रकार से होते हैं, x square plus x y plus y square.
तो यहाँ पर हमने इसको देखा तो यहाँ पर x की पावर कितनी है, दो। यहाँ पर एक्स वाई गुणे में इसकी पावर कितनी है, एक, ये एक, ये दो, और यहाँ y की पावर कितनी है, दो। तो ये समघाती फलन है, लेकिन इसे चेक कैसे करते हैं वो समझ लेते हैं। जो हमारा एफ एक्स वाई है, इस फंक्शन को हम f lambda x lambda y के रूप में लिखते हैं। तो जहाँ जहाँ x है वहाँ वहाँ लैम्डा x रख दीजिए। तो लैम्डा x का square lambda x lambda y lambda y square. अब देखिए lambda square x square lambda square x y lambda square y square. क्या हर जगह से हम लैम्डा स्क्वायर कॉमन ले सकते हैं? X square plus x y plus y square. तो लैम्डा स्क्वायर ये बन गया f x y. F x y के हमारे पास दिया गया था, जिससे हमने f lambda x lambda y निकाला, जिससे हमें lambda square f x y मिल गया। इसका मतलब ये फलन हमारा समघाती है। लिख दें अतः ये घात दो का समघाती फलन है। समघाती फलन तो है, और कितनी घात का ये भी हमने आपको बता दिया, घात दो का, लैम्डा की पावर जितनी आई है उतनी घात दो का ये समघाती फलन है। तो उम्मीद करते हैं कि समघाती फलन आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, अब आपको लेकर चलते हैं समघाती अवकल समीकरण पर, जो हमें पढ़ना है यहाँ पर।
समघाती अवकल समीकरण। तो समघाती अवकल समीकरण देखिए ध्यान से क्या होता है। देखिए समघाती अवकल समीकरण हमारा डी वाई बटे डी एक्स बराबर एफ एक्स वाई होता है। डी वाई बटे डी एक्स बराबर एफ एक्स वाई, जहां एफ एक्स वाई घात जीरो का समघाती फलन होना चाहिए। घात जीरो का समघाती फलन होना चाहिए। क्लियर? ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं एक एग्जाम्पल कि कैसा होना चाहिए घात जीरो का समघाती फलन। तो एक एग्जाम्पल लेते हैं। हमने लिखा डी वाई बटे डी एक्स बराबर x square plus y square बटे एक्स वाई, ठीक है। तो हम ये देख रहे हैं क्या ये समघाती फलन है और वो भी घात जीरो का, तो हम इसको चेक कर रहे हैं। तो ये हमारा फलन है ना, ये फलन हमको दे रखा है f x y, f x y बराबर x square plus y square बटे एक्स वाई। तो f lambda x lambda y देखते हैं क्या बन जाएगा, lambda x square plus lambda y square बटे lambda x into lambda y.
क्या हो जाएगा, lambda square x square plus lambda square y square बटे lambda square x y, lambda square common ले लिया, x square plus y square lambda square x y, lambda square से लैम्डा स्क्वायर कट गया तो लैम्डा की पावर कितनी बची, जीरो, और ये x square plus y square बटे एक्स वाई क्या बन गया, एफ एक्स वाई। तो घात जीरो का समघाती फलन है। क्लियर है कि नहीं क्लियर है? तो ऐसे हम इसको पहचान सकते हैं। इसी चीज़ को हम एक दूसरे तरीके से भी देख सकते हैं। कैसे देखते हैं वो सुन लो। हम यहाँ पर नोट के रूप में आपको बता रहे हैं, एक और तरीका है। क्या तरीका है, यदि हमारे पास एक एग्जाम्पल में हमको दिया जाए डी वाई बटे डी एक्स, डी वाई बटे डी एक्स बराबर x square plus y square बटे एक्स वाई, मान लिया ये हमको एक एग्जाम्पल दिया गया है। तो यहाँ पर ध्यान रखने वाला ये है कि डी वाई बटे डी एक्स जो हमारे पास अवकल समीकरण होगा वो जी वाई बटे एक्स के रूप में हो सकता है। यानी कोई भी अवकल समीकरण का जो फलन होगा जो हमको दिया गया होगा वो जी वाई बटे एक्स के रूप में के रूप में हो के रूप में हो तो वह तो वह समघाती अवकल समीकरण होगा। तो वह समघाती अवकल समीकरण तो वह समघाती अवकल समीकरण होगा। क्लियर? जैसे एग्जाम्पल के तौर पर हमने यहाँ पर एक क्वेश्चन ले रखा है, इसको समझिए। डी वाई बटे डी एक्स यहाँ पर दे रखा है x square plus y square बटे एक्स वाई। तो हम क्या करेंगे, जी वाई बटे एक्स बनाने की कोशिश करेंगे, यानी जहाँ जहाँ पर हमारे पास चर दिख रहा है वहाँ पर वाई बटे एक्स होना चाहिए। तो हम यहाँ से एक्स स्क्वायर कॉमन ले लेंगे, ऊपर से एक्स स्क्वायर कॉमन ले लेंगे तो वन प्लस वाई स्क्वायर बटे एक्स स्क्वायर हो जाएगा, बटे से भी एक्स स्क्वायर बाहर लिख लीजिए, एक्स है आपने लिख लिया है एक्स स्क्वायर, तो बन गया वाई बटे एक्स। एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा, कट जाएगा, तो बन गया वन प्लस वाई बटे एक्स का होल स्क्वायर बटे वाई बटे एक्स, जो जिसको हम क्या बोल सकते हैं, जी वाई बटे एक्स। ये एक फलन है वाई बटे एक्स के रूप में। क्या समझ में आई बात? अगर कोई भी फलन इस रूप को धारण कर लेता है तो वह अवकल समीकरण जो बनाएगा वह समघाती अवकल समीकरण होगा। क्लियर है कि नहीं क्लियर है? ठीक है। ऐसे ही अवकल समीकरण हमारे दो प्रकार के होते हैं। समघाती अवकल समीकरण हमारे दो प्रकार के होते हैं, एक तो dy बटे डी एक्स के रूप के और एक हो सकता है dx बटे dy के रूप का हो। ठीक है ना। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं dx बटे dy भी हमारे पास हो सकता है, फलन एक्स वाई होगा dx बटे dy। तो अवकल समीकरण हमारे दो टाइप के हैं, ये है फर्स्ट टाइप और है ये सेकंड टाइप। फर्स्ट टाइप और सेकंड टाइप। क्लियर? अब हम लोग सेकंड टाइप की बात कर लेते हैं। जैसे ये फर्स्ट टाइप के लिए हमने नोट आपको बताया है, ऐसे सेकंड टाइप के लिए देख समझ लें क्या कि जो dx बटे dy होता है, सेकंड नोट है ये, dx बटे dy जो होता है उसका फलन अगर जी एक्स बटे वाई के रूप में हो के रूप में हो तो वह समघाती अवकल समीकरण होगा। समघाती अवकल समीकरण होगा। अब एग्जाम्पल ले लेते हैं एक, dx बटे dy बराबर x square plus y square बटे एक्स वाई। तो dx बटे dy है तो हम यहाँ से x बटे y बनाना है तो वाई स्क्वायर कॉमन ले लेते हैं, तो बन जाएगा एक्स स्क्वायर बटे वाई स्क्वायर प्लस वन बटे y है, हमने वाई स्क्वायर लिख रखा है तो बन गया x बटे y। वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर कट जाएगा। अब देखिए जो फलन बना हमारा ये बन गया जी एक्स बटे वाई, इस रूप का बन गया कि नहीं बन गया। और अगर कोई भी अवकल समीकरण dx बटे dy का अवकल समीकरण ये रूप धारण कर लेता है फलन, तो वो आपका समघाती फलन होगा। क्लियर है। अब हम चल देते हैं कुछ एग्जाम्पल लेकर, आपको एग्जाम्पल से समझाना चाहते हैं कि कैसे यहाँ पर आप क्वेश्चन लगाएंगे। एग्जाम्पल को थोड़ा थोड़ा हल करके आपको हम समझा देंगे, हिंट दे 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 देंगे, फिर उसी से हम लोग क्या करेंगे, आगे प्रश्नों को हल करते जाएंगे। ठीक है, तो पहला उदाहरण लेते हैं एक अपने पास से। पहला क्वेश्चन क्या है, दिखाओ कि x minus Y बटे डी वाई बटे d x, x minus y into d y बटे डी एक्स बराबर एक्स प्लस टू वाई एक समघाती अवकल समीकरण है। समघाती अवकल समीकरण है। और इसे हल करो। ये हमारे पास प्रश्न है, दिखाओ कि x minus y into d y बटे डी एक्स बराबर एक्स प्लस टू वाई एक समघाती अवकल समीकरण है और इसे हल करो। ठीक है, तो देखिए देखिए ध्यान से, हमको दिया गया है। सबसे पहले तो हम ये दिखाएंगे कि ये हमारा समघाती अवकल समीकरण है। तो डी वाई बटे d x x plus two y, ठीक है, ऐसे दे रखा है हमको। तो हमने अभी आपको पीछे क्या समझाया था कि डी वाई बटे डी एक्स ऐसे लिखा होना चाहिए और यहाँ पर एक्स प्लस टू वाई और ये एक्स माइनस वाई, ये गुणे का इधर बटे में आ गया और डी वाई बटे डी एक्स बराबर, यहाँ से आप वाई कॉमन ले लीजिए, ठीक है, वाई बटे एक्स चाहिए, एक्स कॉमन ले लीजिए क्योंकि वाई बटे एक्स है ना, तो वाई बटे एक्स यहाँ पर भी बनाना है, तो एक्स कॉमन ले लीजिए। तो one plus two y upon x बटे एक्स कॉमन ले लीजिए, वन माइनस वाई बटे एक्स, एक्स से एक्स कट गया, डी वाई बटे d x one plus two y बटे एक्स बटे वन माइनस वाई बटे एक्स। तो देखिए क्या पूरा फलन हमारे पास कांस्टेंट वैल्यू छोड़ दीजिए, उसके अलावा जहाँ जहाँ भी कोई भी चर है वहाँ पर वाई बटे एक्स है, बिल्कुल है। तो डी वाई बटे डी एक्स बराबर जी वाई बटे एक्स का फलन बन गया हमारा, बन गया, ठीक है ना। अतः या नोट फर्स्ट से, ये आपको लिखना नहीं है, हम आपको समझा रहे हैं। नोट फर्स्ट के से या के अनुसार लिख लो, नोट नोट फर्स्ट के अनुसार समघातीय अवकल समीकरण। अब नोट फर्स्ट कहाँ है, ये देखिए note first, note first, note first, ये है नोट फर्स्ट। नोट फर्स्ट में हमने कहा था ना, अगर y बटे डी वाई बटे डी एक्स बराबर जी वाई बटे एक्स के रूप में हो तो वह समघातीय अवकल समीकरण होगा। तो देखिए डी वाई बटे डी एक्स बराबर जी वाई बटे एक्स बन गया, क्लियर। अब उसने कहा इसे हल भी करिए, इसे हल भी करिए। तो देखिए क्या करेंगे, देखिए क्या करेंगे, जो आप ये हल करके आए हैं यहीं से लगा लीजिए। जैसे आपने ये हल किया है, यहाँ से भी क्वेश्चन लग जाएगा, या जहाँ से वो प्रश्न दिया गया वहाँ से आप लगा सकते हैं, यहाँ से भी आप शुरू कर सकते हैं, कहीं से भी आप शुरू कर सकते हैं, ठीक है। तो आप हल पर आइए और हल पर हम बिल्कुल शुरू से क्वेश्चन उठाते हैं। x minus y d y बटे डी एक्स बराबर एक्स प्लस टू वाई। अब बहुत ध्यान से देखिएगा, क्योंकि पूरे अभ्यास में हम यही करने वाले हैं, इसीलिए हम आपको इंट्रो है बिल्कुल अलग से बता रहे हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आप डी वाई बटे डी एक्स लिखेंगे, एक्स प्लस टू वाई बटे एक्स माइनस वाई गुणित बटे में भेज दिया। अब क्योंकि हम इसको सेपरेट नहीं कर पा रहे हैं, पिछले दोनों अभ्यासों में हम लोगों ने चरों को सेपरेट कर लिया था, सारे एक्स डी एक्स के पास पहुंचा लिए थे, सारे वाई डी वाई के पास पहुंचा लिए थे, लेकिन यहाँ पर हम नहीं पहुंचा पाएंगे, इसलिए इसको हम समघातीय अवकल समीकरण के रूप में हल करेंगे। पीछे हमने चार क्वेश्चन छोड़ रखे हैं, उनको भी हम इसी एक्सरसाइज में कंप्लीट करेंगे। अगर वो समघातीय अवकल समीकरण के क्वेश्चन होंगे तो उनको हम चेक करेंगे चलकर फिर से आपके सामने आपको करके दिखाएंगे जो हमने चार क्वेश्चन छोड़े थे। तो डी वाई बटे d x, x plus two y बटे एक्स माइनस वाई। अब यहाँ पर क्या करेंगे, देखिए पहला स्टेप क्या होता है, क्योंकि हम इसको सेपरेट नहीं कर पा रहे हैं तो y बराबर माना माना Y बराबर we x, माना y बराबर we x. अब यहाँ पर x के सापेक्ष इसका अवकलन कर देंगे, x के सापेक्ष अवकलन कर देंगे तो y बराबर we x, x के सापेक्ष अवकलन y का क्या हो जाएगा, dy बटे dx। यहाँ पर फंक्शन इंटू फंक्शन लगेगा, v एक चर है, ठीक है ना। प्रथम पद द्वितीय का अवकलन, प्रथम पद द्वितीय का अवकलन x का वन प्लस द्वितीय पद प्रथम का अवकलन dv बटे dx। तो dy बटे dx की वैल्यू आ गई, इसको उठाकर हम यहाँ रख देंगे, तो यहाँ रखेंगे v plus x dv बटे dx, v plus x dv बटे dx बराबर v plus x dv बटे dx बराबर क्या चलेगा, देखो dy बटे dx की जगह पर रख दिया ना, ये dy बटे dx का मान कितना है अब देखिए तो पहले सही से, dy बटे dx का मान ये है ना, तो dy बटे dx की जगह पर ये रख दिया, यहाँ ये चल रहा है x प्लस y को vx माना है तो यहाँ रखो टू we x बटे x ऐसे ही माइनस y को vx माना है, x dv बटे dx, x कॉमन ले लो वन प्लस टू we बटे x कॉमन ले लो one minus v minus v, x से x कट जाएगा, तो dx dv बटे dx, x dv बटे dx, one plus two v इसकी इधर गुणा minus v plus v square, clear है। वन प्लस टू we इसकी इधर गुणा तो minus v plus v square इससे गुणा हो गई और बटे में वन माइनस we, clear है।
तो ये क्या बन जाएगा, डी वी बटे डी एक्स इंटू एक्स बराबर, यहाँ थोड़ा सा सरल करेंगे, पहले we square लिखेंगे, फिर प्लस का वी लिखेंगे, फिर प्लस का वन लिखेंगे बटे वन माइनस we लिखेंगे। अगली लाइन में सारे वी वाले पद उठा के इधर ले आएंगे, वन माइनस we बटे v square plus v plus one, ये इधर आ गया इंटू डी वी, और ये डी एक्स इधर आ जाएगा बटे में एक्स आ जाएगा। अब यहाँ पर लेंगे इसका समाकलन और फिर हम लोग पूरा समाकलन लगा देंगे। यहाँ से हम इसको छोड़े दे रहे हैं क्योंकि हम यहाँ पर क्वेश्चन आपको नहीं करवा रहे हैं, यहाँ पर हम आपको कॉन्सेप्ट समझा रहे हैं। अब पूरा समाकलन का क्वेश्चन यहाँ से लग जाएगा, जो आपका क्या है एच डब्ल्यू, आप अपने आप लगा सकते हैं। पूरा समाकलन पढ़ा होगा तो आपने लगा लिया होगा ये, और अगर समाकलन नहीं पढ़ रखा है तो पढ़ाई करने का फ़ायदा क्या है, छोड़ दीजिए पढ़ाई। पूरा समाकलन एक एक क्वेश्चन मैंने आपको बताया है, आप इसको उससे लगाइए, समझ गए? ठीक, तो ये मैंने छोड़ दिया यहाँ पर समाकलन का क्वेश्चन बनाकर। तो शायद उम्मीद है कि आपको कुछ समझ में आया होगा कि अवकल समीकरण को हल कैसे करना है। एक और एग्जाम्पल लेते हैं जिसमें हमारे पास एक और अवकल समीकरण है सेकंड टाइप का, उसको देखते हैं। एग्जाम्पल टू दिखाइए कि टू वाई ई की पावर एक्स बटे y d d x plus y minus two x e की पावर एक्स बटे वाई इंटू डी वाई बराबर जीरो। एक समघातीय अवकल समीकरण है।
तथा इसे हल करो, तथा इसे हल करो। तो देखिए हमारे पास अवकल समीकरण क्या है, टू वाई ई की पावर एक्स बटे y into d x plus y minus two x e की पावर एक्स बटे वाई इंटू डी वाई बराबर जीरो। सबसे पहले ई की पावर एक्स बटे वाई है तो पावर को तो हम कतई चेंज कर ही नहीं सकते, तो इस क्वेश्चन को एक्स बटे वाई के रूप में ही लगाना पड़ेगा, यानी डी एक्स बटे डी वाई बनाना पड़ेगा। तो डी वाई उधर भेज दीजिए, टू वाई ई की पावर एक्स बटे y into d x minus y minus two x e की पावर एक्स बटे y into d y, d x बटे डी वाई बराबर minus y plus two x e की पावर एक्स बटे वाई बटे, भोजन तैयार हो रहा है लगता, टू वाई ई की पावर एक्स बटे वाई। क्लियर है क्या क्या फिर से समझो, डी एक्स ऐसे रहा, इस डी वाई को बटे में लिया है, ये वैल्यू ऐसे लिखी रही, ये वैल्यू बटे में चली गई। क्लियर है? क्योंकि डी एक्स बटे डी वाई है तो हम यहाँ पर एक्स बटे वाई बनाना चाहेंगे तो वाई कॉमन लेंगे, डी एक्स बटे डी वाई बराबर, यहाँ से वाई कॉमन लेना चाहेंगे तो क्या बन जाएगा, टू एक्स बटे वाई ई की पावर एक्स बटे वाई माइनस वन बटे टू वाई ई की पावर एक्स बटे वाई। तो इस वाई से ये वाई कट जाएगा, तो डी एक्स बटे डी वाई, देखिए कहीं पर जी एक्स बटे वाई तो नहीं बन गया, जहाँ भी चर आया है वहाँ पर देखिए एक्स बटे वाई होगा, टू एक्स बटे वाई ई की पावर एक्स बटे y minus one two e की पावर एक्स बटे वाई। तो जहाँ जहाँ आपके पास चर होगा वहाँ वहाँ एक्स बटे वाई आया है, ठीक है, बन गया। तो हम क्या लिख देंगे, अतः ये नोट दो के अनुसार, नोट टू के अनुसार समघातीय अवकल समीकरण है। अब बारी आती है इसे हल करने की। तो क्वेश्चन आप उठा लीजिए, कहीं से भी उठा लीजिए। चलिए यहाँ से उठाते हैं, ठीक है, यहाँ से उठाइए। डी एक्स बटे डी वाई बराबर दो ब्रैकेट में एक्स बटे वाई ई की पावर एक्स बटे y minus one upon two e की पावर एक्स बटे वाई। अब हम क्या करेंगे, यहाँ मानेंगे एक्स बटे वाई हमको गायब करना है तो हम मानेंगे, माना यहाँ पर मानना है और हमको ये हटाना है क्योंकि हम यहाँ पर चर सेपरेट नहीं कर पाएंगे, सारे एक्स डी एक्स के पास और सारे वाई डी वाई के पास नहीं पहुँचा पाएंगे। तो यही एग्जाम में आपको पहचानना होगा, क्योंकि एग्जाम में ये बिल्कुल नहीं लिख के आएगा कि फोर एफ का है, फोर जी का है, फोर ई का है, फोर डी का है, ऐसा नहीं लिख के आएगा। आपको प्रत्येक क्वेश्चन को पहचानना पड़ेगा कि ये कैस, किस मेथड से लगाना है। तो सारे हम एक्स वाई डी एक्स और डी वाई के पास सेपरेट नहीं कर पा रहे हैं, तो हम यहाँ पर मानेंगे समघाती फलन है, समघाती अवकल समीकरण है, तो यहाँ पर हम इसको क्या करेंगे, मानेंगे, माना एक्स बटे वाई बराबर वी, या एक्स बराबर एक्स बराबर वी वाई भी मान सकते हैं, या एक्स बराबर क्या हो जाएगा, बटे की चीज़ गुणे में वी वाई। फिर हमने बोला था वाई के सापेक्ष अवकलन करेंगे, क्यों, क्योंकि हमको डी एक्स बटे डी वाई चाहिए, तो वाई के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो क्या बन जाएगा, डी एक्स बटे डी वाई बराबर प्रथम पद द्वितीय का अवकलन, द्वितीय पद प्रथम का अवकलन। अब ये डी एक्स बटे डी वाई का मान हमारे पास आ गया, अब dx बटे dy का मान जो हमारे पास आया है इसको उठाकर हम कहाँ रखेंगे, यहाँ पर। तो dx बटे dy का मान आया है v प्लस y dv बटे dy बराबर बराबर दो बटे x बटे y को क्या माना है v, तो टू वी ई की power v minus one upon two e की पावर x बटे y को v माना है, वो रख दिया। dv बटे dy इंटू वाई बराबर टू वी ई की power v minus one upon two e की power v minus v, v into d v बटे डी वाई, इसकी इधर गुणा इसमें घटा दो, टू वी ई की power v minus one minus two v e की पावर v, इसकी इधर गुणा इसमें घटा दिया, बटे टू ई की पावर v, ये प्लस का और ये माइनस का क्या हो जाएगा, कट जाएगा। अब देखिए ये बटे का इधर कायम जाएगा गुणे में, यहाँ पर y है, ये y है, ठीक है, हाँ ये ये इधर बटे का इधर कायम जाएगा गुणे में, तो क्या बन जाएगा टू ई की power v into d v, तो डी वी और v सारे पास में आ गए, बराबर माइनस का वन, ये गुणे का y इधर बटे में इंटू डी वाई। अब ले लेंगे समाकलन, तो समाकलन टू ई की power v into d v बराबर माइनस समाकलन one upon y into d y. अब समाकलन आपको खूब कस के आता है, तो ये आपका हो गया एच डब्ल्यू। ऐसे आप लगा लीजिएगा, आपका क्वेश्चन लग जाएगा। तो ये हमने कुछ एग्जाम्पल आपको समझा दिए, जिससे आपको पूरा चैप्टर खत्म हो गया, पूरी सॉरी पूरी एक्सरसाइज खत्म हो गई, जिससे आपको घबराने की ज़रूरत तो बिल्कुल नहीं है। अब हम लोग चल देते हैं बारी बारी से क्वेश्चन हल करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, दो, तीन सारे क्वेश्चन ले लेते हैं, ठीक है ना। तो चलिए फटाफट से ले लेते हैं क्वेश्चन नंबर एक।
निम्न 9F शुरू कर रहे हैं। लिखा हुआ है निम्नलिखित अवकल समीकरणों प्रश्न नंबर 1 से 20 तक को हल कीजिए। पहला प्रश्न दे रखा है two x square d y बराबर x square y square d y. तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, डी वाई बटे डी एक्स, यहाँ पर डी एक्स है, डी वाई बटे डी एक्स बराबर x square plus y square बटे टू एक्स स्क्वायर। तो समघाती अवकल समीकरण है क्योंकि यहाँ भी घात दो है, यहाँ भी घात दो है, यहाँ भी घात दो है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर दिखाने को तो कह नहीं रहा, दिखाता तो हम लोग वो जी बटे वाई वाई बनाते हैं, लेकिन यहाँ कुछ नहीं बनाना है। अब यहाँ पर मान लेना है वाई बटे एक्स है तो हम वाई बराबर we x मान लेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हम सारे चर सेपरेट नहीं कर पाएंगे, इसलिए हम मान लेंगे। तो क्या हो जाएगा हमारे पास, वो ध्यान से देखिए, y बराबर we x हो गया, x के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो डी वाई बटे डी एक्स हो जाएगा, प्रथम पद द्वितीय का अवकलन प्लस द्वितीय पद प्रथम का अवकलन, डी वाई बटे डी एक्स यहाँ पर रख देंगे तो क्या बन जाएगा, v plus x d v बटे डी एक्स बराबर x square plus y square बटे टू एक्स स्क्वायर। अब वाई स्क्वायर की जगह पर वैल्यू पुट करेंगे, क्या वाई की जगह पर we x है ना, तो वी स्क्वायर एक्स स्क्वायर, तो एक्स डी वी बटे d x, x square common, one plus v square बटे टू एक्स स्क्वायर, प्लस का वी उधर गया काहे में, माइनस में, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया, एक्स डी वी बटे d x one plus v square minus two v बटे टू, तो dv के बटे में आ जाएगा v square minus two v plus one बराबर dx बटे टू एक्स। समाकलन ले लेंगे, dv बटे v square minus two v plus one एक बटे दो डी एक्स बटे एक्स। अब इसको देखो क्या कर, ये होल स्क्वायर लिखा हुआ ना, तो dv बटे v minus one का होल स्क्वायर बराबर एक बटे दो डी एक्स बटे एक्स। इसका समाकलन करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, v minus one की होल पावर माइनस दो इंटू डी वी एक बटे दो समाकलन डी एक्स बटे एक्स। तो इसको कैसे हल करेंगे, v minus one की पावर माइनस दो है, इसको हल करने के लिए क्या करेंगे, v minus one की पावर माइनस दो प्लस एक बटे माइनस दो प्लस एक बराबर एक बटे दो लॉग एक्स प्लस सी। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक बटे माइनस दो प्लस एक तो माइनस एक होता है, माइनस यहाँ लगा दिया, घात ऋणात्मक है बटे में आ जाएगा, तो क्या बन जाएगा v minus one, minus दो प्लस वन था तो माइनस वन हो गया, आप बटे में आ गया एक बटे दो लॉग एक्स प्लस सी। अब v की वैल्यू पुट कर देंगे, v का मान देखिए ऊपर से क्या आएगा, v का मान आएगा y बटे x, तो माइनस वन अपॉन y बटे x minus one बराबर एक बटे दो लॉग x plus सी, इसकी इधर गुणा इसमें घटा देंगे तो माइनस एक्स बटे y minus x बराबर एक बटे दो लॉग एक्स प्लस सी।
अब देखिए ऐसे छोड़ सकते हैं इसको, ये आ गया हमारा हल, ठीक है ना। फिर से एक बात आपको बताना चाहेंगे कि आंसर के पीछे मत भागिएगा, क्योंकि आंसर कई प्रकार से आ सकते हैं, बिल्कुल भी मत घबराइएगा। आप ऐसे चैनल में पढ़ रहे हैं जहाँ पर सारा कॉन्सेप्ट तो बताया ही जा रहा है, साथ में एक एक क्वेश्चन मैं हल करवा रहा हूँ, तो बिल्कुल भी ना घबराएं कि आपको कुछ गलत बता दिया जाएगा। हाँ, कहीं मिस्टेक हो सकती है, लेकिन क्वेश्चन आपको गलत नहीं पढ़ाया जाएगा। मिस्टेक होना अलग है, क्वेश्चन पढ़ाना अलग है, ठीक है। यहाँ पर आपको पूरा बेस क्लियर कराया जा रहा है। तो अगर आपको बढ़िया से समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। मिलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर टू पर।